नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस video में हम लोग volume profile से कैसे trading करें उसकी चर्चा करेंगे। volume profile के साथ में अगर आप ट्रेड करेंगे तो 99% आपके ट्रेड की एक्यूरेसी रहेगी, क्योंकि volume profile एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको trading के सारे आइडियाज़ देती है। ये आपको प्राइस के लेवल्स भी देती है, टारगेट्स भी देती है, एंट्री पॉइंट्स भी देती है, कहाँ ट्रेड नहीं लेना है वो भी बताती है। तो सारा कुछ इससे आपको इंडिकेशन मिलेगा। देखिए, volume हम लोग जो चार्ट पे लगाते हैं दो तरह के होते हैं। एक तो नीचे जो वर्टिकल volume है वो लगा रहता है, जो कि कैंडल टू कैंडल volume बताता है, किस कैंडल पे कितना volume है इसको वो इंडिकेट करता है। इसमें कभी-कभी कंफ्यूजन भी होता है, कहीं volume ज़्यादा है तो प्राइस स्टेगनेंट है और प्राइस ऊपर बढ़ रहा है तो volume कम हो रहा है। तो कहीं-कहीं ये क्लियर कट इंडिकेशन नहीं देता है कि volume के साथ में प्राइस का मूवमेंट कैसे होगा। और ये टाइम बाउंड volume है, यानी कि आप जिस टाइम फ्रेम की कैंडल लगाएंगे उस एक कैंडल पे कितना volume आया उसको ये मेजर करेगा। जबकि volume profile जो है एक प्राइस लेवल पे कितना volume है उसको मेजर करता है। अब जैसे आप यहाँ पे देखिए, ये रिलायंस का चार्ट है और, और 3190 पर, यानी इस लेवल पर आपको सबसे ज़्यादा volume दिखाई दे रहा है। दूसरा जो सबसे ज़्यादा volume अपने को दिख रहा है वो 31,075 पे है और तीसरा volume जो अपने को दिख रहा है वो इकतीस सौ पचपन छप्पन के लेवल पर है। तो ये तीन लेवल अपने को दिख रहे हैं और तीनों लेवल पे आप प्राइस का एक्शन देखिए। यहाँ पे volume जो है बढ़ा हुआ है लेकिन प्राइस स्थिर है। इस जगह पे हाई volume है, यहाँ भी प्राइस स्टेगनेंट है, यहाँ भी प्राइस स्टेगनेंट है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये जो लेवल्स हैं ये ऑर्डर ब्लॉक्स हैं, यहाँ पे मैक्सिमम ऑर्डर प्लेस किए जाते हैं और उसके बेसिस पे प्राइस में मूवमेंट होता है। अब यहाँ पे देखिए प्राइस स्टेगनेंट था और volume ज़्यादा था, तो यहाँ पे बहुत सारे बायर सेलर जो है मैदान में अपने ऑर्डर प्लेस किए। अब ये ऑर्डर किधर प्लेस किए, बाइंग साइड में या सेलिंग साइड में, ये अपने को दो तरह से पता लगेगा। एक तो नीचे का volume जो है ये भी बढ़ा हुआ है और ये volume भी बढ़ा हुआ है, तो ये इंडिकेट करता है कि बाइंग या सेलिंग एक्टिविटी यहाँ पे बहुत तेज़ चल रही है। अब प्राइस किधर जाएगा that we don't know. Price यहाँ से नीचे भी आ सकता है, प्राइस यहाँ से ऊपर भी जा सकता है। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए कि प्राइस किधर जा सकता है, अपने लोगों ने एक VWAP लगाया हुआ है। VWAP आप जानते ही हैं, volume weighted average price है, यानी कि ये औसत प्राइस है जिसमें कि volume भी जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे volume दोनों तरफ में बढ़ा हुआ है और प्राइस ने VWAP को क्रॉस किया, तो इसका मतलब है यहाँ बुलिश ट्रेड बनेगा। और उसके बाद टारगेट कहाँ तक लेना है वो भी देख लीजिए। तो टारगेट और एंट्री पॉइंट जानने के लिए पहले अपने को volume profile समझना पड़ेगा। जहाँ पे अपने को volume profile में volume बढ़ा हुआ मिले वो अपने टारगेट पॉइंट्स होते हैं। यानी कि अगर हमने यहाँ पे एंट्री लिया तो हमारा पहला टारगेट ये लेवल, दूसरा टारगेट ये लेवल, और देखिए प्राइस इस लेवल तक जा करके वहाँ से रिवर्ट किया। तो volume profile में जहाँ का volume आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा, जैसे यहाँ पर अपने को सबसे ज़्यादा volume मिल रहा है, तो इसको बोलते हैं POC, पीओसी का मतलब है पावर ऑफ कंट्रोल। तो यहाँ पे मैक्सिमम बायर सेलर फील्ड में रहते हैं और ये अपने ऑर्डर्स लगाते हैं, तो यहीं से ये कंट्रोल होती है। और पावर ऑफ कंट्रोल के ऊपर का जो एरिया है यह है वॉल्यूम एरिया हाई, इसके नीचे का जो एरिया है ये वॉल्यूम एरिया लो। तो वॉल्यूम प्रोफाइल सभी टाइम फ्रेम में काम करता है। आप चाहे डे टाइम फ्रेम लें, वीक टाइम फ्रेम लें, आवरली टाइम फ्रेम लें, पंद्रह मिनट लें, whatever it works in every time frame. लेकिन चूंकि अपने VWAP भी यूज़ कर रहे हैं तो इंट्राडे के लिए ये बेस्ट है। इसमें आपको बहुत सटीक एंट्री मिलती है और बहुत सटीक टारगेट पॉइंट्स भी मिलते हैं। तो वॉल्यूम प्रोफाइल का जो इंडिकेटर है ये आपको सारे के सारे ब्रोकर टर्मिनल में मिल जाएगा, trading व्यू पर भी मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले वॉल्यूम प्रोफाइल को लगाते हैं। अपने इंडिकेटर में गए और ये सारे इंडिकेटर्स को हटा दिए। अब अपने आएंगे सबसे नीचे वॉल्यूम प्रोफाइल खोजेंगे, भी से शुरू होता है तो भी से हम देखेंगे तो यहाँ हमको मिल गया वॉल्यूम प्रोफाइल। अपने इस पर क्लिक करेंगे, ये लग गई वॉल्यूम प्रोफाइल, सिंपल। अब जो ब्रोकर टर्मिनल पे स्पेशली जीरोधा पे जो वॉल्यूम प्रोफाइल है इसकी कैरेक्टरिस्टिक थोड़ी सी अलग है। ये जितना भी कैंडल्स डिस्प्ले में रहेंगी, जितनी कैंडल आपके स्क्रीन पे दिखाई देंगी उनके वॉल्यूम को मेज़र करेगा। आप एक कैंडल लगाइएगा तो एक कैंडल को मेज़र करेगा। आपने एक कैंडल लगाया है, आपने दो कैंडल लगाया है, आपने तीन कैंडल लगाया है, चार कैंडल लगाया है, तो जितनी कैंडल आप लगाएंगे उतनी कैंडल के हिसाब से ये मेज़र करेगा उनके वॉल्यूम को। तो जैसे यहाँ का वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है तो ये हो गई power of control. Power of control area से प्राइस जिधर मूव करेगा उधर ही अपनी एंट्री होनी चाहिए। प्राइस किधर मूव कर रहा है, अब बहुत सारी कैंडलें बनती हैं तो फॉल्स ब्रेकआउट में अपने न फंसें, उसके लिए अपने VWAP को यूज़ करते हैं। तो VWAP भी चलिए लगा लेते हैं। यहाँ पे अगेन नीचे गए और ये रहा VWAP, अपने इस पर क्लिक कर दिए, अब ये VWAP लग गया। तो अपने को देखना ये है कि प्राइस VWAP के ऊपर है या नीचे है। अगर प्राइस VWAP के ऊपर है तो अपने बुलिश साइड में जाएंगे और VWAP के नीचे है तो अपने बेरिश साइड में जाएंगे। अब जैसे यहाँ पे देखिए पावर ऑफ कंट्रोल का एरिया कहाँ है, यहाँ पे है। तो इस एरिया को जब प्राइस क्रॉस किया और साथ में इसने VWAP को भी क्रॉस किया तो यहाँ हमारी एंट्री बनती है। और यहाँ से एंट्री कहाँ तक बनेगी, जहाँ नेक्स्ट हमारा वॉल्यूम ज़्यादा होगा। तो इस जगह पे ये पॉइंट जो है सबसे ज़्यादा वॉल्यूम का है, तो ये हमारा टारगेट हो जाएगा। तो इतना सिंपल एंट्री और यहाँ से ये एरिया टारगेट। अब ये हमारा एंट्री एरिया क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए वॉल्यूम प्रोफाइल में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है, यानी कि ये बहुत तगड़ा ऑर्डर ब्लॉक है। तो यहाँ पे बहुत सारी एंट्रियाँ हुई हैं और ये इम्बैलेंस किधर क्रिएट करती हैं वो देखना है। तो प्राइस यहाँ से इतना तगड़े से ऊपर मूव किया, इसका मतलब है कि यहाँ पे बायर्स ने एंट्री किया है और ये प्राइस को अच्छा खासा मूव कराएंगे। कहाँ तक कराएंगे, जहाँ तक नेक्स्ट ऑर्डर ब्लॉक नहीं आता है, तो वो ऑर्डर ब्लॉक हमारा टारगेट हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे आप उदाहरण देखिए, ये एरिया जो है ये ऑर्डर ब्लॉक है, यहाँ पे बहुत सारी एंट्रियाँ वगैरह हुई हैं और VWAP के ऊपर प्राइस है, तो यहाँ पे हमारा बुलिश एंट्री होगी जब इस एरिया को प्राइस क्रॉस करेगा। क्रॉस किया और उसके बाद देखिए क्या ज़बरदस्त मूवमेंट मिला। हमारा टारगेट ऑलरेडी डिसाइडेड है, जहाँ पे नेक्स्ट वॉल्यूम एरिया रहेगी वहाँ हमारा टारगेट। और यहाँ से प्राइस जो नीचे आया ये भी आप ले सकते हैं, लेकिन चूंकि VWAP के ऊपर है तो बेटर इसको अवॉइड करना। अब इस जगह पे देखिए अपना जो पावर ऑफ कंट्रोल का एरिया है वो ये है, VWAP के नीचे है। तो जैसे ही इस एरिया को क्रॉस किया अपने एंट्री और प्राइस देखिए यहाँ तक आपका टारगेट दिया। टारगेट हमारा कहाँ, नेक्स्ट जो वॉल्यूम एरिया है वहाँ तक। So simple. उसी तरह इस जगह पे देखिए पावर ऑफ कंट्रोल कहाँ पर है, इस जगह पे है, और नेक्स्ट वॉल्यूम एरिया कहाँ पर है, यहाँ पर है। तो यहाँ से प्राइस ऊपर उठा, ये VWAP को क्रॉस किया, यहाँ से यहाँ तक का हमारा टारगेट होगा। और इस जगह पे जब प्राइस आया VWAP के नीचे है, तो यहाँ पे हमारी एंट्री और टारगेट होगा नेक्स्ट एरिया तक। सेम थिंग आप यहाँ पे भी देखिए, ये हमारा पावर ऑफ कंट्रोल है, VWAP के नीचे है, यहाँ हमारी एंट्री सेल साइड में। और उसके बाद टारगेट आप देखिए, पहला टारगेट हमारा यहाँ पे और दूसरा टारगेट हमारा यहाँ पे। इस जगह पर भी देखिए सेम थिंग वही है, यहाँ पे हमारा ऑर्डर ब्लॉक एरिया है और पावर ऑफ कंट्रोल एरिया इस जगह पे है। यहाँ से प्राइस VWAP के ऊपर गया, हमारी एंट्री यहाँ तक का प्रॉफिट। यहाँ पर भी देखिए ये ऑर्डर ब्लॉक एरिया है और ये पावर ऑफ कंट्रोल एरिया है, VWAP के ऊपर प्राइस, यहाँ तक का हमारा टारगेट। तो इसमें तो इंस्टेंट भी आप एंट्री ले सकते हैं और नेक्स्ट डे के लिए प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। अब जैसे ये देखिए, एक दिन पहले हमारा जो पावर ऑफ कंट्रोल एरिया है वो यहाँ पर है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम है, इसका माने यहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑर्डर ब्लॉक्स लगे हुए हैं। अब नेक्स्ट डे जो प्राइस खुला, खुलने के बाद जैसे ही प्राइस VWAP के ऊपर और इस एरिया के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग कैंडल से मूव किया, तुरंत यहाँ पे हमारी एंट्री और नेक्स्ट एरिया तक हमारा टारगेट। तो इस तरह से भयंकर टारगेट इसमें आपको मिल जाएगा विदाउट मिस्टेक। तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहता है इसमें प्रॉफिटेबल होने के। एक दिन पहले अगर आप अपने लेवल्स इसके अनुसार ड्रॉ कर लेते हैं, कहाँ पे हमारा पावर ऑफ कंट्रोल है और कहाँ तक हमारा टारगेट होना चाहिए। इसमें आप ऐसा भी कर सकते हैं कि लाइनें ड्रॉ करके रख लीजिए, ये ड्रॉ में जाइए, सेलेक्ट टूल, और यहाँ पे अपने हॉरिजॉन्टल लाइन पे आ गए और हमारा यहाँ पे जो एरिया है इसको हम एरिया ऑफ कंट्रोल ड्रॉ कर लिए। एरिया ऑफ हाई वॉल्यूम से जब भी प्राइस चाहे ऊपर चाहे नीचे स्ट्रॉन्ग कैंडल से मूव करता है और VWAP के ऊपर अगर ब्रेकआउट देता है तो वहाँ पे हमारी एंट्री होनी चाहिए। वहाँ से लेकर के जो नेक्स्ट हाई वॉल्यूम एरिया है वहाँ तक हमारा टारगेट होना चाहिए। तो यहाँ पे ये हाई वॉल्यूम एरिया है और यहाँ से ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का हमारा टारगेट फुलफिल हो जाएगा। तो ये जो पावर ऑफ कंट्रोल एरिया है तो ये एक स्ट्रॉन्ग एरिया हो गया। जब भी प्राइस इस एरिया पे आएगा यहाँ से अच्छा खासा रिफ्लेक्शन ले सकता है। उदाहरण के लिए देखिए, यहाँ पे हमारा पावर ऑफ कंट्रोल एरिया है, तो यहाँ हम एक लाइन ड्रॉ कर दें। अगर ये हमने पावर ऑफ कंट्रोल एरिया पे एक लाइन ड्रॉ कर दी। अब देखिए आगे बढ़ते जाइए, ये एरिया कैसे बढ़िया सपोर्ट का काम करता है।
तो इस लाइन के सहारे आगे बढ़ते जाइए और देखिए यहाँ पे प्राइस जो है आया, इस जगह पे अगेन हाई वॉल्यूम एरिया बना है और यहाँ से प्राइस जब VWAP के ऊपर गया तो देखिए किस ढंग का मूवमेंट मिला। उसके बाद फिर इस एरिया के करीब में प्राइस आया, यहाँ पे हाई वॉल्यूम एरिया है और इसको जब प्राइस ने VWAP को क्रॉस किया तो उसके बाद देखिए किस ढंग का मूवमेंट आया और target next high volume area. तो ये जो volume प्रोफाइल का कंसेप्ट है ये साउथ इंडिया में बहुत चलता है, साउथ इंडिया वाले इसको बहुत यूज़ करते हैं और फॉरेन में भी काफ़ी यूज़ किया जाता है। तो काफ़ी प्रोलिफिक है और काफ़ी प्रॉफिटेबल है। इसके साथ में अगर आप VWAP को भी मिला दें तो ये बिल्कुल धमाल कर सकता है। तो इस तरह से volume प्रोफाइल आपके लिए एक सपोर्ट रेजिस्टेंस भी है, एंट्री पॉइंट भी है, टारगेट भी है, सारा कुछ ये बता करके आपको देता है। और यहाँ से आपको क्लियर कट पता रहता है कि हमको करना क्या है, हमको बुलिश साइड में एंट्री लेना है या बेयरिश साइड में एंट्री लेना है, और उस ढंग से आप सटीक एंट्री ले सकते हैं। आपके रॉन्ग ट्रेड होने की संभावना काफ़ी कम हो जाएगी। तो इसमें एंट्री लेने का नियम आप एक बार फिर से समझ लीजिए। जहाँ पर भी हमको प्रोफाइल में हाई वॉल्यूम एरिया दिखता है, चाहे वो पावर ऑफ कंट्रोल हो चाहे ना हो। अब जैसे यहाँ पे देखिए हाई वॉल्यूम एरिया मिला है, प्राइस VWAP के ऊपर गया है, यहाँ पे हमारी एंट्री और काफ़ी सटीक एंट्री होगी क्योंकि ये ऑर्डर ब्लॉक्स हैं, तो यहाँ पे बहुत सारे ऑर्डर लगे हुए हैं, बहुत सारी एंट्रियाँ यहाँ बनी हुई हैं। तो जिधर प्राइस मूव करेगा VWAP के, समझिए कि उसी साइड की एंट्री यहाँ पे ज़्यादा हुई है। तो VWAP के ऊपर प्राइस गया और उसके बाद देखिए टारगेट्स जो है ये हमारे लगभग प्री डिसाइडेड रहते हैं। यहाँ पे ज़्यादा volume है, यहाँ प्राइस में स्टेगनेंसी है, यहाँ भी आपको प्राइस में स्विंग दिखाई देगा और फाइनल टारगेट हमारा यहाँ तक होगा। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको एक बहुत अच्छी रैली मिल जाएगी due to this volume profile. और देखिए ये लेवल कितने बढ़िया आपके लिए टारगेट का काम करता है। प्राइस यहाँ आया, यहाँ स्टेगनेंट हो गया, यहाँ से प्राइस ऊपर बढ़ा तो नेक्स्ट volume एरिया हमारा टारगेट होगा। इसके अलावा आप इसको trading व्यू पर भी ले सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग trading व्यू के टर्मिनल पे आ गए हैं और यहाँ पे हमने VWAP पहले से ही लगा करके रख दिया है। अब हम लोग volume प्रोफाइल लगाएंगे तो इंडिकेटर सेक्शन में चलते हैं, यहाँ पे volume प्रोफाइल खोजते हैं, टाइप करते हैं volume प्रोफाइल। तो यहाँ पे शुरू में जितने भी आपको ये पाँच छः खुलेंगे ये सारे के सारे पेड हैं, ये आपसे पैसा मांगेंगे। अपने को फ्री में बढ़िया चाहिए तो फ्री में बढ़िया के लिए अपने आएंगे ये जो है volume प्रोफाइल पिवोट एंकर्ड, याद रखिएगा volume profile pivot anchored by D G T R D. Free में सबसे बेस्ट ये है, इसको अपने लगा लिए। तो टाइप करिएगा volume profile pivot pivot type करिएगा तो आ जाएगा volume profile pivot anchored by D G T R D. इस पर क्लिक किए, ये लग गया। अब इसमें दुनिया भर की लाइनें हैं, वो अपने को नहीं चाहिए तो थोड़ा सा ये लेबल वगैरह हटा देते हैं। सेटिंग में आते हैं और स्टाइल में जाते हैं और यहाँ पे ये टेबल और लेबल्स इसको हटा देते हैं, ये ओके कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए volume प्रोफाइल को देख करके वॉल्यूम एरिया हाई और वॉल्यूम एरिया लो ये बना देता है, और ये जो वॉल्यूम एरिया हाई लो बना देता है ऑलमोस्ट वो मार्केट का रेंज होता है, लेकिन इसके ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करने का, कभी-कभी ये गड़बड़ भी सिग्नल दे देता है। अब फॉर एग्जांपल देखिए यहाँ पे इसने लो हाई एरिया बना दिया और ये पावर ऑफ कंट्रोल की लाइन है, लेकिन प्राइस कहाँ खुला, यहाँ खुला। अब जब प्राइस खुला तो यहाँ पे हमको volume ज़्यादा दिखा और एक स्ट्रॉन्ग कैंडल ने इस जोन को ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद प्राइस VWAP के ऊपर गई, बात खत्म। नेक्स्ट एरिया जो है यहाँ पर है। चलिए नेक्स्ट एरिया तक हम वेट कर लिए। इसके बाद जब प्राइस ऊपर निकली तो यहाँ पे हमारी एंट्री होनी चाहिए और हमारा टारगेट कहाँ रहेगा, पावर ऑफ कंट्रोल तक। तो जनरली क्या है कि जो ये देता है वो रेंज रहता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो रेंज ही हो। अब यहाँ पे देखिए सबसे ज़्यादा volume कहाँ पर है, ये पावर ऑफ कंट्रोल, और इसने रेंज बना करके दिया ये, तो प्राइस इसके रेंज में रहेगा। अब यहाँ पे एक हमारा टारगेट ये, दूसरा टारगेट ये। इसको अगर प्राइस ब्रेक करता है विद स्ट्रॉन्ग कैंडल तो हमारी एंट्री हो सकती है, लेकिन प्राइस ने उस एरिया को ब्रेक नहीं किया और उसी में रह गया, तो हमारी एंट्री नहीं बनेगी। उसी तरह से यहाँ भी देखिए इसने लाइन ड्रॉ करके रख दिया और प्राइस ऑलमोस्ट उसी रेंज में गया। अब नेक्स्ट डे इसने जो रेंज बना करके दिया, प्राइस देखिए एक स्ट्रॉन्ग कैंडल से नीचे खुला, VWAP के नीचे गया, तो यहाँ से हमारा टारगेट यहाँ तक, यानी कि जहाँ पे volume ज़्यादा है उसके नीचे हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा हमको पोजीशन नहीं मिला, तो जो भी प्रॉफिट मिला हम उसमें संतोष करेंगे। उसी तरह से यहाँ पर देखिए ये कैंडलों का कलर हल्का ग्रीन दिखा रहा है, यानी कि ज़्यादा बुलिश कैंडल नहीं है, लेकिन यहाँ पे हमको ज़्यादा volume दिखा और VWAP कहाँ है, VWAP यहाँ है। तो इसको जब क्रॉस किया तो हमारा टारगेट जो है पहला यहाँ तक और उसके बाद फिर इस लाइन तक, ये हमारा टारगेट होगा। उसी तरह यहाँ भी देखिए पावर ऑफ कंट्रोल के ऊपर प्राइस निकला विद वेरी स्ट्रॉन्ग कैंडल, तो यहाँ पे हमारी एंट्री हो सकती है और यहाँ से पहला टारगेट इस लाइन तक, और जब इस लाइन को क्रॉस किया तो नेक्स्ट हाई volume तक। तो इस तरह से ये आपको एकदम पूरा का पूरा, अब यहाँ देखिए बिल्कुल प्राइस रेंज में है और इसकी लाइनें जो हैं वो बिल्कुल क्लोज में है, तो ऐसी जगह पे हमको ट्रेड ही नहीं लेना चाहिए। तो इस प्रकार से VWAP और volume profile ये दोनों मिल करके बिल्कुल धमाल वाली trading का मौका आपको देते हैं। और अगर आप इसको इंटरप्रेट किए तो 90% से ज़्यादा चांसेस है कि आपके ट्रेड सही जाएंगे और आपके ट्रेड में होने वाली मिस्टेक्स बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि volume profile आपको प्राइस के लेवल्स भी देता है और साथ में ये भी बताता है कि मोमेंटम आएगा या नहीं आएगा, आपकी एंट्री कहाँ होगी और आपके टारगेट्स कहाँ होंगे। तो इससे बढ़िया एक सिंगल इंडिकेटर आपको नहीं मिलेगा। और इसके साथ में अगर VWAP भी है तो दोनों सोने पे सुहागा हो जाते हैं और आपको बहुत प्रॉफिटेबल ट्रेड्स मिलते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों video पसंद आया होगा। video पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और channel आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।